हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं Rajeev Awasthi, study with us easy में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम अपने चैनल की सीरीज में कुछ नए वीडियो बनाने जा रहे हैं। इसमें आपको सामान्य ज्ञान से संबंधित टॉपिक मिलेंगे और वीडियो का साइज़ ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, सात से आठ मिनट या दस मिनट का होगा। इसमें आपको सामान्य ज्ञान के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, करंट के भी टॉपिक्स आपको मिलेंगे जो प्रतियोगी परीक्षाओं में अधिकतर पूछे जाते हैं। उनसे एक न एक प्रश्न कंपलसरी है, अनिवार्य रूप से प्रश्न पूछा जाता है। तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो को पसंद आए तो अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो आज का जो हमारा एक प्रश्न है आपसे, क्या आप जानते हैं कि नोबेल पुरस्कार मरणोपरांत दिया जाता है या नोबेल प्राइज़ एक क्षेत्र में एक से अधिक कितने व्यक्तियों को दिया जा सकता है? हाँ, हम सभी लोग ये जानते होंगे नोबेल प्राइज़। नोबेल प्राइज़ क्या है? विश्व के सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कारों में जान माना जाता है। इनको सबसे अधिक मुद्रा भी इसमें दी जाती है और विश्व का सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार भी माना जाता है। आपने नोबेल प्राइज़ से संबंधित बहुत सारे वीडियो देखे होंगे, लेकिन आप गारंटी से मैं आपको बता रहा हूँ, आपको इसमें कुछ नया मिलेगा और वीडियो देखने के बाद नोबेल प्राइज़ से संबंधित अधिकतर प्रश्न आप आसानी से हल कर सकेंगे। ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है और इसमें आपको काफ़ी अच्छी जानकारी दी जाएंगी। हाँ, तो हमारा प्रश्न था कि क्या मरणोपरांत भी नोबेल प्राइज़ दिया जा सकता है? दरअसल एक आपके सामने एक प्रश्न मैं रख रहा हूँ, मरणोपरांत नोबेल प्राइज़ दिया जाता है तो इसका आंसर होगा नहीं, मरणोपरांत तो कोई भी नोबेल प्राइज़ नहीं दिया जाता है। आपको बता दें कि जो नोबेल प्राइज़ है उसकी घोषणा वर्ष के अंत लास्ट में अक्टूबर महीने में दो से दस अक्टूबर के बीच में की जाती है और पुरस्कार जो है दस दिसंबर को प्रदान किए जाते हैं, यानी कि अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक की अवधि में अगर पुरस्कार प्राप्त करने वाले की मृत्यु हो जाती है तो निश्चित रूप से वो पुरस्कार उसी व्यक्ति के उत्तराधिकारी को दिया जाएगा। हालांकि मरणोपरांत देने का कोई भी विकल्प नहीं है। उन्नीस सौ चौहत्तर में जो पुरस्कार देने वाली रॉयल स्वीडिश एकेडमी है, वहाँ पर इस चीज़ का निर्णय लिया गया था, इस बात का निर्णय लिया गया कि अगर पुरस्कार घोषणा और पुरस्कार देने की समयावधि में पुरस्कार प्राप्त करने वाले की मृत्यु हो जाती है तो वो पुरस्कार उसी के उत्तराधिकारी को दिया जाएगा और मरणोपरांत वाले को कोई नाम डिक्लेयर नहीं होता है। दूसरा प्रश्न है, एक ही क्षेत्र में आप एक से अधिक तीन व्यक्तियों को नामित कर सकते हैं, यानी एक क्षेत्र का पुरस्कार अधिकतम तीन व्यक्तियों को या तीन संस्थाओं को दिया जा सकता है। और आपको एक चीज़ और जानकारी की बता दें कि पुरस्कार की जो राशि होती है व्यक्तिगत एक नोबेल प्राइज़ की, उसी राशि को तीनों व्यक्तियों में विभाजित कर दिया जाता है, न कि वो राशि तीन गुना की जाती है।
यानी कि जो राशि एक पुरस्कार के लिए, एक क्षेत्र के लिए निर्धारित है, यानी कि लगभग 10 million Swedish krona. 10 million Swedish krona का मतलब होता है कि भारतीय मुद्रा में अगर इसको हम निकालते हैं तो सात करोड़ से अधिक कुछ मुद्रा बनती है। तो वो तीनों व्यक्तियों में बराबर बांट दिया जाएगा और उन सभी को एक एक अठारह कैरेट सोने का एक हाथ से निर्मित पदक भी दिया जाता है। तो नोबेल पुरस्कार स्थापना कब हुई थी? नोबेल पुरस्कार की स्थापना 1901 से हुई थी और 1901 से नोबेल पुरस्कार देना शुरू किया गया। नोबेल पुरस्कार किसकी याद में दिए जाते हैं? नोबेल पुरस्कार डायनामाइट के आविष्कारक अल्फ्रेड नोबेल की याद में दिए जाते हैं। दरअसल अल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट का आविष्कार किया था और उन्होंने 350 से अधिक एक्सपेरिमेंट किए थे। उन्होंने अंतिम समय में उन्होंने अपना विवाह नहीं किया था, उनका कोई उत्तराधिकारी नहीं था, तो उन्होंने अपनी
अठारह सौ छियानवे में 10 दिसंबर अठारह सौ छियानवे को अल्फ्रेड नोबेल का निधन हो गया था।
वर्ष पहले उन्होंने अपनी वसीयत की और अपनी पूंजी का, जो भी अपनी पूंजी थी उसका निवेश किया और उस निवेश से प्राप्त आय का विशिष्ट क्षेत्रों में सर्वप्रथम नोबेल पुरस्कार पाँच विशिष्ट क्षेत्रों में दिए जाते थे। उनको प्रतिवर्ष संस्था के द्वारा, एक संस्था है Royal Academy of Swedish Science, Royal Academy of Swedish Science आपका रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और अर्थशास्त्र, इन तीनों क्षेत्रों के पुरस्कारों का वितरण रॉयल एकेडमी से चयन किया जाता है। शांति का जो पुरस्कार है वो Nobel prize committee of Norway प्रदान करती है। अर्थशास्त्र का पुरस्कार 1968 से देना प्रारंभ किया गया। इसमें बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो मैं आपको एक अन्य वीडियो में बनाऊंगा, उसमें आपको सारे फैक्ट्स बताऊंगा। दरअसल क्या है कि अब इसमें हमें चर्चा करनी है 2022 में कितने लोगों को नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो 2022 में 14 व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार दिया गया, छह क्षेत्रों में 14 व्यक्तियों को। तो पहले साहित्य के क्षेत्र में, साहित्य के क्षेत्र में एक व्यक्ति को दिया गया, चिकित्सा और साहित्य दोनों में एक एक व्यक्तियों को दिया गया। बाकी जो आपके चार क्षेत्र है, भौतिक, रसायन, शांति और अर्थशास्त्र, इन चारों क्षेत्रों में तीन तीन व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार दिया गया और कुल मिलाकर के बारह व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो अब हम चर्चा करते हैं, सबसे पहली चर्चा जो हमारी है भौतिकी में नोबेल पुरस्कार, भौतिकी में तीन व्यक्तियों को नोबेल पुरस्कार दिया गया। नंबर एक एलन पहलू सॉरी एलन आस्पेक्ट, दूसरा जॉन एफ क्लॉजर और तीसरा Anton Zeilinger. Alain Aspect, John F Clauser और एंटोन जिलिंगर, इन तीनों व्यक्तियों को पेचीदा फोटान प्रयोगों पर काम के लिए दिया गया। असमानताओं का उल्लंघन साबित करता है कि क्वांटम सूचना विज्ञान के क्षेत्र को विकसित करना। तो पहला आपका हो गया भौतिकी। भौतिकी का बताया आपको तीन लोगों को पुरस्कार दिया, कौन से? एलन पहलू, John F Clauser, Anton Zeilinger. दूसरा है रसायन। रसायन के क्षेत्र में भी तीन व्यक्तियों को पुरस्कार दिया गया, कैरोलिन बर्टोजी, मॉर्टन मेडल मेल्डल और बैरी शॉर्पलेस। तो आप, मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊंगा अगले वीडियो में, 2022 में जितने आपके नोबेल पुरस्कार विजेता हैं उनके नाम को कैसे आप शॉर्टकट या याद कर सकते हैं और निश्चित ही आपसे भूलेंगे नहीं। तो आपके दो क्षेत्रों के हो गए, भौतिक का और रसायन का। रसायन में कैरोलिन बर्टोजी, मेंडल और वेरी शॉर्पलेस। तीसरा है आपका मेडिसिन का, यानी चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार, इसके मिला है स्वांते पाबो, ये एक ही व्यक्ति को दिया गया है। विलुप्त होमिनिड जीनोम और मनुष्य के विकास पर उनके शोध के लिए दिया गया था। साहित्य में, साहित्य में एनी, एनी एनॉक्स, ये फ्रांसीसी महिला है, लेखिका है, पत्रकार भी हैं। बहादुरी और नैदानिक तीक्ष्णता के लिए इसके साथ वह व्यक्तिगत स्मृति की उत्पत्ति, अलगाव और सामूहिक प्रतिबंधों को प्रकट करती हैं। साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया गया एनी एनॉक्स को। यानी हमने बताया आपको चिकित्सा और साहित्य में सिर्फ एक ही एक लोगों को दिया गया है। अब बात आता है अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार। अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार Ben S Bernanke, Douglas W Diamond, Philip H Dybvig. वित्तीय संकट पर और बैंकों पर शोध के लिए उनको अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया इन तीनों व्यक्तियों को। नोबेल शांति पुरस्कार, नोबेल शांति पुरस्कार दरअसल ये तो आप बहुत ही आसानी से याद कर सकते हैं, क्योंकि आप लगभग सभी व्यक्ति जानते होंगे रूस और यूक्रेन युद्ध, रूस और यूक्रेन युद्ध को पर ही फोकस रखा गया है इस शांति के पुरस्कार को। तो यहाँ पर एक रूस से अलग हुआ एक देश है बेलारूस, तो उसके एक मानवाधिकार कार्यकर्ता हैं एल्स बियालियास्की, उनको और दो संस्थाएं, कौन सी? स्मारक मानवाधिकार संगठन रूस और दूसरा नागरिक स्वतंत्रता मानवाधिकार संगठन यूक्रेन। तो आप ये तो आप बहुत आसानी से याद कर सकते हैं कि जो 2022 का नोबेल शांति पुरस्कार है रूस और यूक्रेन युद्ध पर केंद्रित रहा है। रूस, यूक्रेन और बेलारूस को दिया गया, रूस और यूक्रेन के मानवाधिकार संस्थाओं को। और तीसरा जो था एल्स बियालिस्की, ये बेलारूस के मानवाधिकार कार्यकर्ता रहे हैं। तो ये रहे आपके नोबेल पुरस्कार 2022 के नोबेल पुरस्कारों की सूची। तो सबसे अच्छा, अन्य कुछ फैक्ट्स भी आपको बता दें। अब तक 1901 में शुरुआत के बाद कुछ साल ऐसे रहे जिन्हें नोबेल पुरस्कार दिया नहीं गया। कारण रहा है कभी अधिकांश प्रथम विश्व युद्ध रहा, द्वितीय विश्व युद्ध रहा और महा आपदाएँ वैश्विक स्तर पर आपस में सामंजस्य न होना, ये कई कारण रहे हैं। तो कुल मिला के उन्नीस सौ एक से लगभग उन्नीस सौ उनचास, सॉरी, नाइन्टी, फोर्टी नाइन टाइम्स पुरस्कार नहीं दिए गए। सबसे कम उम्र की जो महिला थी जिनको पुरस्कार दिया गया, आप सभी जानते होंगे पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई, उनको सत्रह वर्ष की उम्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया। किसके साथ? भारत की एक और बाल्य अनाथ अनाथ बच्चों के लिए कार्यक्रम कर संस्था थी उनकी, कैलाश सत्यार्थी, उनके साथ में मलाला यूसुफजई को शांति का पुरस्कार दिया गया। 1901 से उन्नीस सौ दो हज़ार बाईस के बीच में अब तक इकसठ बार महिलाओं को नोबेल पुरस्कार दिया जा चुका है। तीन बार तीन बार शांति का पुरस्कार नोबेल पुरस्कार किसने जीता? तो आपको बता दें, रेड क्रॉस की अंतर्राष्ट्रीय समिति को 1917, 1944, उन्नीस तीन बार किसे नोबेल पुरस्कार मिला? तो ये आपका हो गया रेड क्रॉस, अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति। कब कब मिला? सत्रह, चवालीस और तिरसठ में। शरणार्थियों के लिए संयुक्त राष्ट्र के आयुक्त को उन्नीस सौ चौवन, उन्नीस सौ इक्यासी दो बार मिला। वीडियो को अच्छा लगे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में हम आपको नोबेल प्राइज से संबंधित और भी बहुत सारे फैक्ट्स।